बारतिय जनता पार्टी इस चीज पे विचार करे कि किस महिला ने अपना दिन रात मेहनत की है पार्टी को यहां तक ले कर आए हैं पार्टी का जंडा उठाने वाला खोड़ा नगर पालिका में पहले गजंदर भार्टी और उनकी टीम है जिनोंने मानिय सांसजी को बहुत अ लेकिन मेरे बराबर किसी ने काम नहीं किया है तो बारतिय जनता पार्टी इस चीज़ पर भी करें टिकट का दौर टिकट का वक्त बहुत नर्जिक आ गया है बहुत करीब है आज हम इंट्रव्यू कर रहे हैं शायद एक या दो दिन में टिकट की डिकलेशन हो जाए रिना भाटी क्या उम्मीद लगा कर बैठी है पार्टी से क्योंकि आप ही की पार्टी में बड़ी लि लिए समिल पार्टी का में घुझार आए वह कहां देख रही हैं दीकि मैं तो इतना ही कहना चाहूंगी भारतिय जनता पारटी को अपना भगवान माना है मैंने बस इतना कहना चाहूंगी कि हर जो भी मेरे लिए आया महिला, एक ऐसी महिला हूँ मैं जो कि रात के 12 बजे भी आपको फिल्ट में दिखाई दोंगी, और अभी जो मैं यही कहना चाहूँगी, कि जो लोग आ रहे हैं लिकल के, वो पूरे पास साल कहां थे, उनकी महिला है कहां थी, या मैं यही कहना चाहूँगी, कि अगर आप जन पार्टी इस चीज पर विचार करे कि किस महिला ने अपना दिन रात मेहनत की है, पार्टी को यहां तक लेकर आए हैं, पार्टी का जंडा उठाने वाला खोड़ा नगरपालिका में, पहले गजंदर भार्टी और उनकी टीम है, जिनोंने मानिय सांसद जी को बहुत अच्छी उनकी धरम पतनी मेरे सामने लड़ी थी, तो मैंने उनके सामने 14,000 वोट निर्दली पाई थी, तो मैं यही कहना चाहूंगी, मेरा खुद का वोट बेंक बहुत है, मैंने वहवार बनाया है, लोगों की दिलों में जगे बनाई है, तो पार्टी से मैं बस इतना ही निवेद बनता है, तो ऐसे बें विचार ना करके, अपने कारिय करताओं पर विचार करेगी, तो भारतिय जनता पार्टी भी फले फुलेगी, और उसका परिवार भी, चेर्मन साब, मैं कई नेताओं की वानी सुन रहा हूं कि टिकट तो हमारी जेम में रखा हुआ है, किसकी जेम है टिकट है, उसका जो भारतिय जनता पार्टी की नीतियों पर काम करेगा, जो भारतिय जनता पार्टी को बुलंद करेगा, और जो भारतिय जनता पार्टी का टिकट जेम में लेकर घुम रहा है, तो वो इंतिजार क्यों कर रहा है, अब तक तो लड़ लेना चाहिए था उन उनके संग्यान में सब कुछ है और वूनी के हाथ में टिकट है और वो ही अपने कार्येकरता को टिकट देगा टिकट किसी की जेब में नहीं होता। यह सब कहने सुनने वाली बात है, लोगों को बर्गला रहे है, कि टिकट हमारा हो गया है, ऐसा कुछ नहीं है, समय पे सभी को जानकारी हो जाएगी कि टिकट किसका है, आज भारती जन्ता पार्टी के समय में हर कोई आजाद है, हर कोई अपने आपको कहते हैं कि दावेदार म हिसा कि जन्ता को या बच्चों को या परिवारों को तबाया जाता हूँ, अपने अपने असे में हैं में जताऊं जकते हैं प्रफदार के कार कांञे करता होगा, मैं तो सेवक बनके ben रही और सेवा ही करना चाहती हैं, आज सभी लोग टिकट मांग सकते हैं, लेकिन मेरे से अलग उसके भारतिय जनता पार्टी हो या अन्य ओर पार्टी हो किसी के भी अमरपाल के सामने बूत नहीं लग पाते थे अगर टिकट किसी को मिलता है तो क्या रिना भार्टी तन मन धन से उस व्यक्ति को चुनाव लड़वाएंगी खोड़ा के अंदर भारती जनता पार्टी के सिंबल को जो लेकर आएगा कमल के फूल को लेकर जो मैदान में उतरेगा मैं बस इतना कहना चाहते हूँ कि भारती जनता पार्टी इस चीज पर जरूर विचार करे जो सक्रिय महिला है जिसने भारती जनता पार्टी को समय दिया है भारती जनता पार्टी के लिए काम किया है जनता के दुख सुख में खड़ी हुई है मैं उसके साथ में तन मन धन से बिल्कुल खड़ी हो जाओंगी लेकिन अगर मेरे बराबर अगर किसी ने काम नहीं किया है तो भारती जनता पार्टी इस चीज पर भी विचार करें कि मेरा भारती जनता पार्टी के अलावा और इस जनता के अलावा और कोई काम नहीं है उनकी सेवा करना ही मेरा काम है तो मै ये ही कहना चाहूँगी कि कारिय करता हो बिल्कुल महनत कर रहा हो और 4-5 साल भी नहीं 2 साल से भी सक्रिये दिखा दो कोई भी महिला, अगर 2 साल से जनता के बीच में आ रही- जा रही है तो कोई बात नहीं है, जिसको अब टिकट होगा से बातचीत करी है चाहे पांच साल का कारेकाल रहा हो चाहे टिकट को लेकर बात रही हो चाहे पार्टी लाइन पर कोई बात रही हो या फिर जो अपनी दावेदाली लोग कर रहे हैं किसको टिकट मिलेगा किसको नहीं मिलेगा ये तो पार्टी का निर्डे है लेकिन सवाल य व्यक्ति पर भी विचार करे जो व्यक्ति लगातार पांच साल से इस नगरपालिका परिशत को अपना मान कर अपना परिवार मान कर अपना समय दिया जिस व्यक्ति ने यानि कि खुद रीना भाटी चेर्मेन जो पांच साल से रही है उनका ये कहना है कि पार्टी का निर्ने स जीत है वो कौन परतियाची सुनिश्चित करवा सकता है आप इस खबर पर इस वीडियो पर पने राय रखे इस वीडियो को शेर करिए